यहाँ पर सिनेरियो ये बन रहा है कि कंपटीशन जो है वो मार्केट में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि इंपॉर्टेंट ड्रग के लिए जो है ऑलरेडी बना रहे थे और उसमें इनका सिग्निफिकेंट रेवेन्यू शेयर आता हुआ नजर आया था। तो यहाँ पर सिटी की इस पर बारे में रिपोर्ट है, ज़्यादा यहाँ पर इन्होंने डिस्क्रिप्शन दिया है इसका। बिकवाली की राय बरकरार रखते हुए आठ सौ नब्बे रुपये के टारगेट्स ये देते हुए दिख रहे हैं और उसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट्स किए हैं उसमें सबसे पहला तो यही है कि जो टेवा फार्मा है उसको जो एसासोल एच डी की जेनरिक दवा है उसके लिए मंजूरी मिलती हुई दिखी है। अब यही जेनरिक दवा का जो वर्जन है ये ऑलरेडी Zydus Life साइंस बनाती हुई नजर आ रही थी और कंपनी को 180 दिनों की एक्सक्लूसिविटी भी मिलती हुई दिखी है। तो ऑफकोर्स इस वजह से यहाँ पर जो इनका मार्केट शेयर था या फिर आप कह सकते हैं कि जितनी सेल्स ये कर रहे थे, अब सीधा सीधा फायदा जो है वो टेवा को मिलता हुआ नजर आएगा। In fact F Y twenty four में Zydus Life साइंस की आय में करीबन ग्यारह सौ चौहत्तर करोड़ से तेरह सौ पचास करोड़ रुपए के यहाँ पर तक हिस्सा था और साथ ही एबिटा लेवल पर भी पच्चीस परसेंट का कंट्रीब्यूशन यहाँ पर आता हुआ नजर आ रहा था। साथ ही आप देखिए तो टेवा की तरफ से जो नया प्रोडक्ट आना आ, आया है ये अभी, उसके कारण से जाइडस की जो प्रोडक्ट्स की बिक्री है उसमें चालीस से पचास परसेंट तक की कटौती हो सकती है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर सीधा सीधा जो कंपटीशन का बड़ा इम्पैक्ट है वो क्लियर कट जाइडस के लाइफ Zydus Life साइंस पर आता हुआ नजर आएगा और यही कारण से आज सुबह से ही स्टॉक अंडर प्रेशर में इनफैक्ट गिरावट जो है यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आई है।
हम्म, तो ये है आपके लिए Zydus Life, जहाँ पर अच्छी खासी गिरावट हो रही है, डेज लो पर ये काउंटर ट्रेड भी कर रहा है।